शगुन सिंग एक भारती अभिनेतरी और डांसर हैं, जो मुख्य रूप से टेली विजन इंडिस्ट्री में काम करती है. वह दंगल टीवी के सीरियल मस्थ मॉली में मॉली की मुख्य भूमिका निभाने के लिए जानी जाती है. प्रारंभिक जीवन और परिवार अपचारिक नृत्य प्रशिक्षन प्राप्त किया, जिसने उनकी भविश्य की सफलता की नीम रखी. कैरियर की शुरुवात शगुन सिंग 2017 में तब चर्चा में आई जब उन्होंने डांस रियलिटी शो सुपर डांसर चैप्टर दो में हिस्सा लिया. उनकी असाधारन प्रतिभा और समर्पन ने उन्हें प्रतियोगिता के शीर्ष पांच फाइनलिस्ट में पहुँचा दिया, जिससे उनके शांदार करियर की शुरुवात हुई. इसके बाद, शगुन ने इंडियाज गौट टेलेंट सीजन साथ में भाग लेकर अपनी बहुमुखी प्रतिभा का प्रदर्शन किया. 2020 में, शगुन ने टीवी धारावाहिक आशीश छटी मया से अपने अभिने की शुरुवात की, जिसने अभिने कोशल के लिए जल्द ही ध्यान आकरशित किया. सब टीवी के बालवीर रिटरंस और टीवी धारावाहिक एक महानायक डॉक्टर बियार अमबेटकर में दिखाई देने के साथ उनकी उलेखनिय यात्रा जारी रही. हालाकी, 2023 में दंगल टीवी के मस्त मौली में उनके द्वारा निभाई गई मुख्य भूमिका ने वास्तव में उद्योग में एक उभरते सितारे के रूप में उनकी स्थिती को मजबूत किया. अपनी छोटी उम्र के बावजूद, शगुन अपनी शिक्षा के साथ अपने उभरते करियर को संतुलित करने में काम्याब रही है. वर्तमान में DAV स्कूल भिलाई में अपनी स्कूली शिक्षा प्राप्त कर रही शगुन अपनी शैक्षनिक और व्यावसाइक गतिविधियों के प्रती समर्पन और प्रतिबधता का उदाहरन पेश करती है. शगुन की प्रतिबह किसी की नजर से नहीं चुपी है, क्योंकि उन्होंने 2015 में प्रतिष्ठित कलाश्री पुरस्कार जीता, साथ ही आगरा डान्स फेस्ट और पुने नैशनल डान्स कॉम्पिटिशन में प्रतम पुरस्कार भी जीता. ये पुरस्कार नरित्य की दुनिया में उनकी असाधारंक्षमताओं को दर्शाते हैं. शारिरिक विशेश्टाए और शौक पांच फीट एक इंच की लंबाई और पैंतालिस किलो वजन वाली शगुन एक सुन्दर और आकरशक व्यक्तित्व की धनी है. उनकी अभिवियन जिक काली आखें और उनसे मिलते जुलते काले बाल उनके समगर आकरशन में योगदान करते हैं. अपने पेशेवर प्रयासों से परे शगुन को यात्रा करना, टीवी देखना और निश्चित रूप से नरित्य करना पसंद है.